आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आगरा में दिनों दिन बढ़ रही आग की घटनाओं को लेकर फायर विभाग अभियान चलाकर अग्निशमन यंत्रों की चेकिंग के साथ साथ आग बुझाने के तरीके भी सिखा रहा है। फायर विभाग के अधिकारी, कर्मचारी मॉल, स्कूल और बहुमंजिला इमारतों में रहने वाले लोगों को आग बुझाने के टिप्स दे रहे हैं।
आग की घटनाओं को लेकर फायर विभाग गंभीर है। पुलिस महानिदेशक फायर सर्विस के आदेश पर अभियान चलाकर अग्निशमन यंत्रों की चेकिंग करने के साथ आग बुझाने के तरीके जनता को सिखाए जा रहे हैं, जिससे किसी भी हादसे से बचा जा सके। फायर विभाग के अधिकारी कर्मचारियों ने मॉल मल्टीप्लेक्स भवनों का फायर ऑडिट किया गया। इसके साथ ही स्टाफ को अग्नि सुरक्षा उपायों के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। बहुमंजिला इमारतों में लगे अग्निशमन यंत्रों को चलाने के बारे में भी लोगों को ट्रेनिंग दी गई। फायर कर्मचारियों ने Fatehabad road, Sanjay place, Dayalbagh, MG road, bypass, Awas Vikas colony, professor colony, Sikandra क्षेत्र की फैक्ट्रियों में लोगों को जागरूक किया। फायर विभाग के एफएसओ अमर सिंह पाल के साथ रामकेश के अलावा अन्य अधिकारी कर्मचारी जनता को आग बुझाने के तरीके सिखा रहे हैं। सीएफओ अक्षय रंजन शर्मा के निर्देश पर शहर के साथ ग्रामीण अंचल में लोगों को जागरूक किया जा रहा है। जनता को बताया जा रहा है कि आग की घटना होने पर तत्काल अग्निशमन यंत्रों से आग बुझाने का प्रयास करें, जिससे दमकल के साथ फायर कर्मियों के पहुँचने से पहले आग पर काबू पाया जा सके। गैस सिलेंडर में लगी आग को बुझाने के भी तरीके महिला, पुरुष और युवाओं को बताए जा रहे हैं। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।